Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
कंसेप्ट बिल्कुल सीधा और साधा है और हर एक आदमी इसको अच्छी तरह से जानता है और इसका लाभ भी जानता है कि इसका लाभ क्या है। और ना केवल वो जानता है, वो रोज इसका प्रचार भी करता है और प्रसार भी करता है। और जब वो बच्चा होता है तब से वो सुनता है और जब तक वो बूढ़ा होकर मरता है तब तक वो इसका प्रचार प्रसार करता है। जब बच्चा होता है तो उसके माँ बाप कहते हैं कि बेटा इकट्ठे रहो, साथ रहो, सारे बहन भाई मिलकर रहो, सारा कुनबा साथ रहो। और वो रहता है साथ, पूरा कुनबे का फायदा उठा उठाता है, उसको सुरक्षा मिलती है गली में और मोहल्ले में। और जब वो बड़ा होता है, खुद माँ बाप बनता है, तो वो अपने बच्चों को कहते हैं कि सब इकट्ठे रहो, एक साथ रहो पूरे। और जब कभी बच्चा उनका बाहर नौकरी करने जा जाता है तो उनसे कहते हैं कि वहां पर जाके मकान लेना, जहां पर उसके बहन भाई, कोई ताऊ चाचा, कोई रिश्तेदार हो, कोई जान पहचान के लोग हों, वहां जाके मकान में रहना। क्योंकि वो जानता है कि अगर उनके साथ रहेगा, इकट्ठा रहेगा, तो चिंता करने की बात नहीं है, कोई परेशानी आएगी, दुख मुसीबत आएगी, कैसी भी कोई घटना घटेगी तो वो उसकी मदद करेंगे और उसको सुरक्षा मिलेगी। और जहां व्यक्ति अकेला होता है और कोई व्यक्ति उसके साथ में कोई रिश्तेदार नहीं होता है, तो वहां वो अपने दोस्त बना लेता है या अपने किसी Ambedkar भवन में ढूंढता है या किसी मीटिंग में जाता है। वो एक सुरक्षा ढूंढता है कि उसको कहीं उसका समाज मिल जाए तो उसको सुरक्षा मिल जाए। इस बात को हर व्यक्ति जानता है, हर जानवर जानता है और यहां तक कि पेड़ पौधे भी जानते हैं। सब जानते हैं इस बात को कि संघ में रहने से, इकट्ठे रहने से सुरक्षा मिलती है। तो ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इस कंसेप्ट को ना जानता हो और ना इसका पालन करता हो। तो वो व्यक्ति जो संघ में रह के सुरक्षा जानते हैं, वो संघ में रहते हैं, अपने समाज में मजबूत चले जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो जो दूसरे लोग हैं जिनका वो शोषण करते हैं, उनको वो इकट्ठा नहीं रहने देते, उनको बिखेरते हैं। ये नियम है प्रकृति का कि जो व्यक्ति खुद इकट्ठा रहता है वो दूसरे को इकट्ठा नहीं होने देगा, क्योंकि अगर संख्या में ज्यादा हो और दूसरे लोग इकट्ठे हो गए या दूसरे जानवर इकट्ठे हो गए तो पहले वाले को खा जाएंगे। ये प्रकृति का नियम है। और ये नियम, सारे के सारे नियम बुद्ध ने बताए हैं, बाबा साहब Ambedkar ने बताए हैं, ज्योतिबा फूले ने बताए हैं, पेरियार साहब ने बताए हैं, कबीरदास ने बताए हैं, रविदास ने बताए, सबने बताए कि आप इकट्ठे रहो। मगर ये नियम वो कभी नहीं बताते कि भाई तुमको दूसरे लोग इकट्ठे नहीं रहने देंगे, क्योंकि अगर तुम इकट्ठे हो गए और सारे सारे इकट्ठे हो गए तो पहले वाले लोगों को खा जाओगे। जो थोड़े लोग इकट्ठे हैं वो बिखरे हुए लोगों की रोज पिटाई करते हैं, रोज बलात्कार करते हैं, रोज हत्या करते हैं, रोज रोज उनकी जमीन पर कब्जा करते हैं, रोज उनकी मार पिटाई करते हैं, रोज बदतमीजी करते हैं, रोज रोज उनकी बेइज्जती करते हैं।
और वो लोग उनको इकट्ठा नहीं होने देते। इसलिए हम क्यों नहीं इकट्ठा हो रहे हैं? अभी तो हमारी आदत में आया हुआ है कि हम आपस में इकट्ठा नहीं हो रहे, मगर जो थोड़े लोग इकट्ठे थे उन्होंने हमको इकट्ठा नहीं होने दिया और वो हमको अभी भी इकट्ठा नहीं होने देंगे। अगर हम में समझ है और हम में अकल है उनसे ज्यादा, और हम सच में buddhist हैं या बौद्धिक हैं या प्रबुद्ध हैं या प्रबुद्ध हैं या इंटेलेक्चुअल हैं या जानकार हैं या ज्ञाता हैं या अपने आप को हम पूरा होशियार मानते हैं, तो हमको ये बात समझनी पड़ेगी कि हमको कोई इकट्ठा नहीं होने दे रहा है। वो हमको बार बार रोकता है। तो पहले तो वो रोकता था हमको सीधे मार से, पिटाई से, धमका के, फिर हमारे टुकड़े करके, हमारे दिमाग में ये कह के कि भाई तुम तो अलग हो, तुम उससे छोटे हो, तुम उससे बड़े हो, और उसको उसने जातियों का नाम दिया। मगर अभी वो व्यक्ति नहीं आ रहा है जिसने हमको तोड़ा 6743 जातियों में। अब वो व्यक्ति नहीं है उसके पीछे खड़ा हुआ, अब वो दलाल पैदा करता है। अब वो हमारे ही लोगों में से उन दलालों को ढूंढता है, उन गद्दारों को ढूंढता है जो थोड़ा पैसा लेके, थोड़ी उसकी शराब पी के, थोड़ी उसकी वाहवाही ले लेके, या कोई प्रधानी का पद ले लेके, या कोई प्रेसिडेंट का पद लेके, या कोई नंबरदार का पद लेके, या या कोई बाबूजी का पद लेके, ऐसे पद लेके या पैसा लेके या शराब पी के या व्यभिचार करके या पाप करके हमारे ही लोगों में उनके लोग बैठे हुए हैं और वो हमको नहीं जुड़ने दे रहे। तो हमें जो अब नुकसान हो रहा है वो उन लोगों से हो रहा है जो नंबरदार, जो प्रधान, जो चौधरी, जो हमारे जितने भी ये प्रेसिडेंट और जितने प्रधान प्रमुख बने हुए हैं, इनसे हो रहा है। क्योंकि ये लोग अब हमको इकट्ठा नहीं होने दे रहे हैं और ये खुद इकट्ठा नहीं हो रहे हैं। तो जिसने हमको 6743 जातियों में तोड़ा, वो हमको नहीं इकट्ठा होने दे रहा है, तो वो सीधा नहीं आता। अब उसने हमारे ही आदमी खरीद कर, हमारे आदमियों को पाप में डालकर, हमारे आदमियों को शराब पिलाकर, हमारे आदमियों को जुआ सिखाकर, हमारे आदमी को चोर और व्यभिचारी बनाकर, हमारे ही आदमियों को अनपढ़ बनाकर हमारे बीच में भेजा हुआ है और वो उनकी पीठ पे बैठा हुआ है, उनके दिमाग पे बैठा हुआ है। और उन लोगों ने हमको तोड़ने का बड़ा लंबा चौड़ा प्रोग्राम बना लिया। उन्होंने संगठन बना लिए और हमसे कहा कि ये संगठन हमने नहीं बनाए, ये संगठन सारे बाबा साहब के हैं, ये संगठन सारे बुद्ध के हैं, ये जितने भी संगठन हैं ये सब सरकारी कर्मचारियों के हैं, ये ज्योतिबा फुले के हैं, ये पेरियार साहब के हैं, ये कबीर साहब के हैं, ये रविदास साहब के हैं, ये गाडगे के हैं, ये सतनामी के हैं, ये नामदेव के हैं। मतलब अलग अलग संत और अलग अलग महापुरुषों के नाम पे संगठन बनाए। हम तो पहले ही 6743 जातियों से परेशान थे और इन संगठनों की संख्या कितनी है? उनतीस लाख। और उनतीस लाख संगठन में से चार लाख संगठन एक्टिवेट हैं। और सारे संगठनों के दिमाग में ये बात डाल रखी है कि इकट्ठे मत हो जाना भाई, इसलिए ये इकट्ठे नहीं होते क्योंकि इनके दिमाग के ऊपर कोई और बीमारी बैठी हुई है, वही बीमारी जिसने जात बनाई थी। वो बीमारी इनको इकट्ठा नहीं होने देती, वो बीमारी इनके पीछे कंधे पर हाथ रखा हुआ है, वो बीमारी इनको शराब पिलाती है, वो बीमारी इनको पैसा देती है, वो बीमारी इनकी बुद्धि पे बैठी हुई है, वो बीमारी इनको प्रधान प्रधान कह के खुश करती रहती है। ऐसे लोगों को पहचानना चाहिए, ऐसे लोगों को चिन्हित करना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि भाई ये तुम क्या कर रहे हो, तुम हमको संगठित कर रहे हो या तोड़ रहे हो? तुमने तो हमसे कहा था कि 6743 जातियों को एक करना है। भाई वो तो बाबा साहब ही उनको सबको इकट्ठा कर गए थे, कुछ लोगों को एससी बना गए, कुछ लोगों को एसटी बना गए, कुछ लोगों को ओबीसी बना गए और सारी जातियां खत्म कर गए। तुमने ये जातियां खोल के बाबा साहब का काम क्यों खराब कर दिया? और इस काम का तुम हमसे पैसा भी लेते हो और फिर हमें घुर्राते भी हो, हमें भाषण भी पिलाते हो, सबको इकट्ठा होना है, एक हो जाओ, एक हो जाओ। अरे भाई हम तो एक हैं, तुम कब एक होगे? ऐसा बोलना चाहिए उनको। अभी दिसंबर के महीने में बहुत सारे लोग ऐसे निकल आए हैं जो लगातार लगातार फालतू में पैसा खर्च कर रहे हैं और सत्तर साल से लगातार पैसा खर्च कर रहे हैं और परिणाम बहुत छोटा सा नाम मात्र का आ रहा है। इतने बड़े बड़े टेंट लगाते हैं, इतना बड़ा बड़ा खाना इकट्ठा करते हैं, इतना पैसा इकट्ठा करते हैं और पैसा किससे ले लेते हैं? हमसे लेते हैं। अभी मैंने एक एडवर्टाइजमेंट देखा आज, एक बड़ा संगठन है अपने आप को जो बोलता है, वो कहता है कि दस हजार आदमियों से दस दस हजार रुपये हमको इकट्ठा करना है। भाई दस हजार आदमियों से दस दस हजार रुपये इकट्ठा करके तुम क्या करोगे? क्या जमीन बनाओगे या जायदाद बनाओगे? ये इतने सारे कबीर भवन हैं, इतने सारे Ambedkar भवन हैं, इतने सारे बुद्ध विहार हैं, इतने सारे ये नामदेव के भवन हैं, इतने सारे गार्ड के भवन हैं, इतने सारे हमारे ये भवन बने हुए हैं, भाई इनका इस्तेमाल कर लो। क्या करोगे इस पैसे को ले जाके, करोगे क्या? तो मैंने जानकारी लेनी चाहिए तो क्या पता चला कि उस व्यक्ति ने पहले समाज का काम किया और समाज का काम करते करते उसने शादी कर ली। अब उसको एक घर बनाना है बड़ा, और उस घर बनाने के लिए कई करोड़ रुपए चाहिए। वो कमाता तो है नहीं, क्योंकि जितने भी हमारे ये समाज का काम करने वाले लोग हैं उनमें से बहुत कम लोग हैं जो बड़े अच्छे हैं, जो अपना पैसा खर्च करते हैं, जो समाज से पैसा नहीं लेते हैं और जो समझदारी से करते हैं। बाकी सारे लोग तो बेरोजगार हैं और उनकी कमाई सिर्फ समाज से आया हुआ पैसा है। तो मुझे बड़ा धक्का लगा कि भाई ये दस दस हजार रुपया इकट्ठा कर रहा है, ये मकान खरीदेगा। ये मुझे बात आज ही बताई एक व्यक्ति ने। अब ये बात सच भी हो सकती है, झूठ भी हो सकती है, मगर ये बात सच है कि उसने दस दस हजार रुपये दस हजार आदमियों से दस दस हजार रुपये मांगे हैं। अब घर बनाने के लिए मांगे हैं, दुकान बनाने के लिए मांगे हैं, कार खरीदने के लिए मांगे हैं, हवाई जहाज में उड़ने के लिए मांगे हैं, घूमने के लिए मांगे हैं, ये वो जाने, क्योंकि हमारा समाज कभी ना हिसाब मांगता है और ना ही कोई उसको हिसाब देता है।
तो पैसा तो हमने दिया और हमने समर्थन भी दिया और हमने सपोर्ट भी दिया, हमें क्या मिला? हमें कुछ नहीं मिला, हमारा तो सब कुछ चला गया। बाबा साहब हमारे लिए नौकरियाँ लेके आए थे मजबूरी में। बाबा साहब ने तो सेपरेट इलेक्ट्रॉन मांग के हमको राजशाही और राजा बनने का रास्ता खोला था, मगर गांधी बीच में अड़ गया और उसने वो राज छीन लिया और ये ज़बरदस्ती का आरक्षण पकड़ा दिया बाबा साहब को, जो बाबा साहब ने हमें मजबूरी में दिया। वो आरक्षण में जो चार नौकरी मिली, उन चार नौकरियों में से दो तो हमको मिली नहीं और दो मिली, दो तो वैकेंसी खाली रही, आधी वैकेंसी हमारी खाली रही और जो नौकरियाँ मिली वो नौकरियाँ सारी सारी अब बंद हो गई। तो बाबा साहब बड़ी मुश्किल से नौकरी लेके आए। अब सारे डिपार्टमेंट वो बेच दिए जिनमें नौकरी होती थी और प्राइवेट सेक्टर में तो आरक्षण देते नहीं, तो प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण है नहीं और सरकारी नौकरियों के डिपार्टमेंट बिक गए, तो आरक्षण तो रहेगा, नौकरी कैसे मिलेगी? तो नौकरी मिलेगी नहीं, तो वो सारा काम खत्म हो गया। जिनकी पेंशन अभी मिल रही है वो बुढ़े तो, वो बुज़ुर्ग तो, वो बूढ़े आदमी तो, वो जितने भी हमारे लीजेंड हैं दस पाँच साल में मर जाएँगे और उनकी जो पत्नियाँ हैं वो भी मर जाएँगी, तो पेंशन खत्म हो गई, तो बच्चे क्या करेंगे? बच्चों को तो रोज़गार कोई है नहीं, तो व्यापार हमारे पास है नहीं, दुकान हमारे पास है नहीं, फैक्ट्री हमारे पास है नहीं, जो विदेश में कोई नौकरी मिलती वो हमें मिल नहीं सकती क्योंकि हम buddhist नहीं हुए, buddhist कंट्रियों में मिल जाती तो नौकरी हमारे पास है नहीं। तो क्या करेंगे हम लोग? जब हम कुछ करेंगे नहीं तो हम खाएँगे क्या? और जब हम कुछ खाएँगे नहीं तो हमारे बच्चे क्या खाएँगे? तो ज़िंदा कौन रहेगा? तो क्या काम करेंगे? मजबूरी में कोई क्रिमिनल काम करेंगे तो जेल में चले जाएँगे, और या फिर मजबूरी में ठेला लगाएँगे, चांट लगाएँगे, और ठेला चांट भी बिकेगी नहीं क्योंकि वो तो जात से बिकती है। जात का आदमी, छोटी जात का आदमी अगर कोई खाने का सामान लगाए तो बिकता नहीं, वो उसके दुश्मन आ जाते हैं, मार पिटाइयाँ भी होती हैं, देख, देखा गया है, तो वो काम नहीं करेंगे। तो ले दे के काम क्या मिलेगा? सफ़ाई करने का, झाड़ू लगाने का, चमड़ा काटने का, सुअर काटने का, बकरा काटने का, खाल को गलाने का, खाल को रगने का, ये काम भी अब मिलने वाला नहीं है क्योंकि अब इन कामों की फैक्ट्री आ गई। अब सुअर फैक्ट्री में करते हैं, गाय फैक्ट्री में करती हैं, भैंस फैक्ट्री में करती हैं, ऊँट फैक्ट्री में करते हैं, जानवरों को काटने के लिए फैक्ट्री आ गई है, तो वो काम भी मिलेगा नहीं। सफ़ाई की मशीनें आ गई हैं तो वो काम भी नहीं मिलने वाला अब, और जो लोग सफ़ाई कर रहे हैं वो भी बेरोजगार होने वाले हैं। तो चमड़े का सारा काम अब फैक्ट्रियों में होता है, बड़े बड़े करोड़पति अरबपति जो लोग हैं वो करते हैं, तो वो काम मिलेगा नहीं। तो करेंगे क्या? और काम का अधिकार बाबा साहब संविधान में डालने वाले थे कि हर व्यक्ति को आर्थिक ज़िम्मेदारी सरकार की है, मगर बाबा साहब की चली नहीं। बाबा साहब ये डालने वाले थे कि अगर कोई बेरोजगार है तो उसे बेरोजगारी का भत्ता मिले, कोई गरीब है तो उसे मकान मिले, कोई मजदूर है तो उसको दुकान का चलाने के पैसा मिले। ये आर्थिक क्षेत्र में बराबरी और जो सामाजिक क्षेत्र में जाति खत्म करने की बराबरी है, ये बाबा साहब डालने वाले थे, मगर बाबा साहब की चली नहीं। तो बाबा साहब ने अपने भाषण में कहा कि ये दो चीज आपको नहीं मिलेंगी, एक चीज मिलेगी, बस राजनीतिक बराबरी मिलेगी, उससे अगर इन दोनों को ले सकते हो तो ले लेना।
बाबा साहब ने स्पष्ट कहा। तो बाबा साहब ने कहा, बाबा साहब की चली नहीं तो ना चलने का कारण भी बताया। उनके पीछे संघ नहीं था, लोग नहीं थे। जो हम छह करोड़ लोग हैं वो बिखरे हुए थे उस समय के। उस समय छह करोड़ लोग थे जो हम थे, जिन पे बाबा साहब ने सारा स्कूल दम, उन तो बाबा साहब की खबर भी नहीं आती थी, क्योंकि अनपढ़ लोग थे तो अखबार भी नहीं पढ़ सकते थे, अखबार भी महंगा महँगा था और रेडियो में कोई भाषण उनका आता नहीं था। जैसे आज के समय तो हम जूम पे बात कर रहे हैं, अभी यहाँ 108 लोग हैं तो 108 लोगों से बहुत आसानी से बात हो सकती है। आप जो कहना चाहे वो हम सुन लेंगे, हम जो कहना चाहें वो आप सुन लेंगे। इसके अलावा इसको रिकॉर्ड करके वीडियो ब्लॉग लगा देंगे तो बाद में सुन सकते हैं, किसी को भेज भी सकते हैं। पहले ये सुविधा नहीं थी, इसलिए छह करोड़ लोगों का पता नहीं था कि कौन कहाँ है, कैसे है, क्या नहीं है। तो बाबा साहब अकेले थे, इसलिए बाबा साहब पे दबाव डाल के और जो सेपरेट इलेक्टोरल था वो जबरदस्ती छीन लिया उनसे। अगर संघ उनके साथ होता और पूरा संघ समाज उनके साथ होता, समण संघ साथ होता, तो वो अधिकार छिनता नहीं, तो आज हमारी स्थिति कुछ और होती। तो इसका मतलब ये है कि बाबा साहब पढ़े भी थे, लिखे भी थे, सबसे ज्यादा जानकार भी थे, सारी बात थी, फिर भी कमजोर थे क्योंकि संघ नहीं था। अगर संघ साथ होता तो बाबा साहब इतने मजबूत होते कि सारे अधिकार जो वो कह के गए बाद में कि अधिकार नहीं दे पाए, वो अधिकार भी देकर जाते। मगर उन्होंने रास्ता दिया है, वो साफ साफ कह रहे हैं कि संगठित रहो, संगठित रहो। और आज महात्मा महामना ज्योतिराव फूले का परिनिर्वाण दिवस भी है। और महात्मा ज्योतिराव फूले, गोविंदराव फूले क्या कहते हैं? वो कहते हैं और साफ साफ बता, साफ साफ बताते हैं कि जो अविद्या है, यानी कि जो इग्नोर इग्नोरेंस है, जिसकी वजह से हम लोग परेशान हैं, उसकी वजह से नुकसान सारे होते हैं। क्योंकि अविद्या है, यानी जो अविद्या है, यानी जो शिक्षा है, उसके, उससे हमारी अकल चली गई, जो शिक्षा चली गई तो अकल चली गई, और अकल जाने से हमारी गति चली गई, यानी हमारी मूवमेंट खत्म हो गई, और मूवमेंट जाने से हमारी जो पॉलिसी थी, जो नीति थी, वो खत्म हो गई, और उसके जाने से हमारा पैसा खत्म हो गया, और पैसा जाने से हम दलित हो गए, बिल्कुल शुद्ध हो गए, यानी कि हम भिखारी हो गए, गरीब हो गए। एक अविद्या से, एक अविद्या से, एक इग्नोरेंस से, एक बेवकूफी से हमारी ये हालत हो गई और कितना अनर्थ हो गया। ये गोविंदराव फूले, यानी कि ज्योतिराव गोविंदराव फूले जो सतारा में पैदा हुए और जो आज के दिन एक्सपायर हुए, वो ये बात बताते हैं। तो वो भी ये कहते हैं कि अविद्या बहुत बड़ी है, यानी जो अविद्या है, जो अविद्या है, जिसको इग्नोरेंस बोलते हैं पाली के अंदर, वो सबसे ज्यादा खतरनाक है। और इसको दूर करने का एक ही तरीका है कि हम बहुत तेजी से आपस में जुड़ जाएं, क्योंकि जुड़ने से जानकारी फैलती है, जुड़ने से हम एक दूसरे की अकल को बढ़ा सकते हैं, जुड़ने से हम एक दूसरे की समझ को बढ़ा सकते हैं। अगर बाबा साहब के साथ उस समय छह करोड़ लोग जुड़े हुए होते तो बाबा साहब उनकी एक दिन में अकल ठीक कर देते, क्योंकि बाबा साहब जब कार्यक्रम लगाते थे तो कार्यक्रम लगाने में महीनों लगते थे। एक कार्यक्रम लगाने में धीरे धीरे खबर पहुंचती थी कि बाबा साहब उस कार्यक्रम में आएंगे जाएंगे, फिर लोग आते थे। तो उनके पास एक ही माध्यम था कि माइक से बोलेंगे और माइक से लोग सुनेंगे, बस यही उनके पास माध्यम था। इसलिए लोग एक बार सुन के समझ जाते थे, वो जिस कारण से बाबा साहब ने ये सारी चीज़ झेली हैं, उस कारण को दोबारा नहीं होना चाहिए। यानी कि बिना संघ के अगर हम अब जाएँगे, संघर्ष करेंगे तो वो संघर्ष कामयाब नहीं होगा। इसलिए सबसे ज़रूरी चीज़ है इकट्ठा होना। यानी कि आपके पास पैसा ना भी हो, कोई बात नहीं। आप अगर कितने भी पढ़े लिखे हैं या ना भी पढ़े लिखे हैं, कोई बात नहीं। अगर आप बहुत ज़्यादा कहीं कोई काम करते हैं या या नहीं करते हैं, कोई बात नहीं। आपके पास में ज़मीन जायदाद है या नहीं है, कोई बात नहीं, मगर अगर आप इकट्ठे हैं तो ये सारी चीज़ें आ जाएँगी। और ये सारी चीज़ें आपके पास हैं और आप इकट्ठे नहीं हैं तो ये सारी चीज़ें चली जाएँगी। क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ है। सम्राट असोक के जमाने में बुद्ध के बाद, बुद्ध के तीनों साल बाद जब सम्राट अशोक, क्योंकि हम बुद्ध ने हमको पढ़ाया, सारा ज्ञान हमारा दूर किया और बुद्ध के अज्ञान से सारा हम संघ बना चुके थे, पूरा संघ हमारा बन चुका था और उस संघ के बनने से सम्राट अशोक जैसे राजा बने और सम्राट अशोक जैसे राजा बनने से हम सारे लोग पढ़े। हमने पत्थरों पर किताब, पत्थरों पर लिखना शुरू किया, पत्थरों को पढ़ना शुरू किया। हमने विदेशों से व्यापार करना शुरू किया, हम विदेशी व्यापारी हो गए। हमने बहुत सारी चीज़ें पैदा करनी शुरू करी, जो रेशम है, जो कपड़ा है, जो लकड़ी के सामान बनते थे, जो तांबे के सामान बनते थे, वो सारे हम बनाते थे। वो सारे सारे हम मैन्युफैक्चरर थे और व्यापारी भी हम ही थे और जितनी सेनाएँ थी उन सेनाओं में भी सेनापति हम ही थे। हम सारे काम करते थे, हम राजा भी थे, दरबार में भी हम बैठते थे। तो जब तक संघ रहा, जब तक हमारे पास ये सब रहा और वैसे ही सारा कुछ हमारा चला गया और हमारा एक एक करके सब चला गया, यानी कि हमारी शिक्षा भी चली गई, हमारी मति भी चली गई, हमारा परिवार भी चला गया, हम दरिद्र हो गए, हम शुद्ध हो गए, हम शूद्र हो गए। और ये सारी चीज़ें जाने का जो सबसे बड़ा कारण रहा वो ये रहा कि हम छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिए गए और फिर हम परमानेंट बढ़ गए, हमारी अकल ही काम करनी बंद हो गई, हमारा इतिहास चला गया। तो बाबा साहब ने बड़ी मुश्किल से झाड़ पहुँच के इस इतिहास को निकाला और हमें बताया कि हम तो समण संगी हैं, हम तो बुद्ध से भी पुराने संगी हैं और संगठन में रहना हमें ही आता है, संघ में रहना हम ही जानते हैं और कोई जानता भी नहीं है। और इस जानकारी का उन्होंने बाकायदा लिखा भी और बताया भी कि बुद्ध को एक बार समण संघ ने पनिशमेंट दी थी, उनको शाक्य संघ से निकाला गया था, बाहर निकाला गया था जब उन्होंने घर छोड़ा, क्योंकि उन्होंने संघ की बात नहीं मानी। इसका मतलब संघ हमारा पहले से ही चला आ रहा है, संघ कोई नया नहीं है, संघ हमारे बाप दादाओं ने इकट्ठा करके बनाकर हमको साफ साफ करके दिया है कि ये हमारा समण संघ है और हम समण संघी हैं, हम पैदाइशी समण संघी हैं और हम सारे ही समण संघी हैं। क्योंकि पहले इसका नाम खाली संघ होता था, ये हमारा ही होता था, फिर बाद में कुछ लोगों ने संघ बना लिया तो उन लोगों का संघ बमन संघ है और हमारा समण संघ है। तो समण संघ में क्या नहीं होता? दरअसल समण संघ में एक तो राजनीति नहीं होती, पहले भी नहीं होती थी, तो समण संघ कभी राजनीति में जाता नहीं। तो समण संघ में जो मेंबरशिप है आज के समय किसके पास है? जो पुराने समण लोग हैं वो हमारे बाप दादा परदादा रहे हैं और हम भी वही उनकी औलादें हैं, इसलिए हम आज उसके मेंबर हैं, समण संघ के सदस्य हैं। इसकी कहीं कोई लिखित में, कोई राइटिंग में कोई इसका डॉक्यूमेंट नहीं होता, कोई इसका एफिडेविट नहीं होता, हम सारे ही सारे समण संघ हैं। तो समण संघ क्या नहीं करता? समण संघ पहले भी पैसे नहीं लेता था किसी से और अभी भी पैसे नहीं लेता। तो काम कैसे चलेगा? काम चलता है, जो मीटिंग होती है उसमें लोग अपना खाना खुद लेके आते हैं, साथ बैठते हैं, खाते हैं, वहां चर्चा होती है। तो काम कैसे चलेगा? जो दूर दूर मीटिंग होती है उसमें कार में अगर कोई व्यक्ति जाता है आता है, आज के समय की बात है, तब तो कार थी नहीं, तो कार में अगर आएगा जाएगा तो जो कार का खर्चा होगा उसको सारे मिलके बांट के देंगे, तो मीटिंग में पहुंच जाएंगे। तो सारे मिलके जाते हैं, पैसा खर्च नहीं करते हैं। तो जगह कहाँ बैठेंगे? वो जगह लेंगे जो फ्री की जगह है, चाहे कोई कबीर भवन है, चाहे कोई Ambedkar भवन है, चाहे कोई बुद्ध विहार है, चाहे कोई पिकनिक है, चाहे कोई पार्क है, चाहे कोई किसी की छत है, फ्री की जगह लेंगे ताकि हमारा पैसा खर्च ना हो। तो समण संघ बिल्कुल क्लियर है। तो क्या समण संघ में कोई व्यक्ति नेता होता है? तो पहले भी समण संघ में कोई व्यक्ति नेता नहीं, इतिहास में कोई भी नेता नहीं हमारा जो समण संघ ने बनाया हो। इसलिए समण संघ अभी भी कोई नेता व्यक्ति को नहीं बना सकता। कोई व्यक्ति को अगर राजनीति में जाना है, राजा बनना है, जा सकता है, समण संघ को छोड़े और चला जाए, राजनीति करे, कोई दिक्कत नहीं है, वो भाई रहेगा हमारा, समण संघ का साधारण मेंबर रहेगा, फिर एक्टिव मेंबर नहीं रहेगा। इसलिए समण संघ जिंदगी में भी कभी राजनीति में नहीं जा सकता, पैसे भी नहीं इकट्ठा करेगा, व्यक्तिवाद भी इसमें नहीं है और राजावाद भी नहीं है, कोई राजा रानीवाद भी इसके अंदर नहीं है। तो क्या नहीं करता समण संघ? समण संघ के अंदर वीआईपी कल्चर नहीं होती थी। मतलब जो बुद्ध थे, यानी जो सिद्धार्थ गौतम थे, उनके पिता जो थे शुद्धोधन, उनके एक हजार इतने बड़े खेत थे उनके कि जब उसमें धान बोया करते थे तो एक हजार हल चलते थे। सबसे बड़े वो जमींदार थे। तो इतने बड़े जमींदार का भी संघ में एक ही वोट था और एक ही मान्यता थी, और वो भी साधारण व्यक्ति थे। यानी नेतागिरी का या वीआईपी कल्चर का या बहुत बड़े आदमी का वहां कोई फर्क नहीं पड़ता, आके बैठे अपनी बात कहे, वही समण संघ करता है। पानीपत के अंदर दिल्ली के मिनिस्टर भी समण संघ के मेंबर हैं, वो आए और एक साधारण मेंबर की तरह से पीछे बैठे, उन्होंने जो कहा, प्रस्ताव किया, प्रस्ताव संघ ने देखा, संघ ने उस पर चर्चा की और संघ ने जो निर्णय दिया वो निर्णय उन्होंने माना। तो वहां वो एक आम आदमी की तरह आए। और भी बहुत सारे अफसर आते हैं, हम तो जानते भी नहीं कौन अफसर है, क्या है क्या नहीं, क्योंकि सभी समण संघ में भाई और सभी हैं। तो समण संघ वीआईपी लोगों को भी नहीं बुलाता, यानी जो समण संघ की मीटिंग लगती है उसमें कोई बहुत बड़ा आदमी आएगा तो साधारण व्यक्ति बन के आएगा। कोई बहुत बड़ा अपने आप को अफसर कहे, कोई बहुत बड़ा नेता कहे, कोई बहुत बड़ा रुतबे वाला कहे, कोई बहुत बड़ा पैसे वाला कहेगा तो होगा, अच्छी बात है, कोई उससे हमारा विरोध नहीं है, हमारे समाज का आदमी है, बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए। मगर जब समण संघ की मीटिंग में आएगा तो वो अपना पद घर छोड़ के आएगा, अपना पैसा घर छोड़ के आएगा, अपनी पोजीशन घर छोड़ के आएगा, अपना मंत्री पद घर छोड़ के आएगा, अपना रुतबा घर छोड़ के आएगा, वो सामाजिक है तो वहाँ वो एक मेंबर ही रहेगा। हाँ मेंबर की हैसियत से जो बात वो कहेगा, अगर संघ उसको मानता है तो वो बात मानी जाएगी, वो संघ का नियम हो जाता है। तो संघ क्या नहीं करता था? संघ कभी विरोध का काम नहीं करता था। क्या विरोध का काम? जैसे किसी व्यक्ति का विरोध करना है या कुछ व्यक्तियों का विरोध करना है या कोई नकारात्मक बात करनी है या मारने काटने की बात करनी है या गाली गुप्ता की बात करनी है या कोई विरोध का ऐसा निगेटिव काम करना है, वो निकारात्मक वो हमेशा कंस्ट्रक्टिव करता था, पॉजिटिव काम करता था, कुछ बनाने का, भाईचारे का, कुछ पैदा करने का, मिलने जुलने का और मिलजुल के रहने का। यूँ अगर कभी ऊपर आक्रमण हो जाए, मजबूरी हो जाए, तो युद्ध के भी डंकारे बजे हैं समण संघ में, युद्ध भी लेने का पूरा पूरा निर्णय हुआ है, क्योंकि बुद्ध ने भी कहा है कि सबसे पहले अपने शरीर को बचाना होता है और शरीर को बचाना चाहिए। अगर कोई आक्रमण करता है तो बुद्ध ने भी ग्यारह प्रकार के सत्तक दंड दिए हैं भिक्खु संघ को। सत्तक दंड यानी कि हथियार सहित डंडे ग्यारह प्रकार के उस समय दिए हुए हैं। लाख का था, लकड़ी का था, हड्डी का था, हाथी दांत का था, इस तरह के दंड दिए हुए हैं। क्योंकि भिक्खुओं ने कहा, भिक्खु ने कहा था कि अगर हमें कोई हमला करेगा तो रक्षा कैसे करेंगे, तो रक्षा करने के लिए उन्होंने अलाउ किया। तो स, तो संघ भी अपनी रक्षा करने के लिए पूरी तरह से बाध्य होता है, वो अपनी रक्षा करेगा, अपने लोगों की रक्षा करेगा, उसी के लिए संघ होता है, क्योंकि वो सुरक्षा करने के लिए बना होता है। तो संघ कभी किसी की नकल नहीं करता, यानी संघ में जितने लोग हैं वो कभी किसी की नकल नहीं करते, उसने ऐसा किया तो हम ऐसा करेंगे, वो ऐसा करता है तो हम ऐसा करेंगे, नहीं। वहाँ जो निर्णय होता है वो संघ करता है, और संघ में जो बहुमत से निर्णय पास होता है वही निर्णय पास होता है, उसमें नकल नहीं होती। तो संघ में कभी गुटबंदी नहीं होती, यानी कि दूसरा संघ नहीं बन सकता। अगर दूसरा संघ बनता है तो वो गद्दार है, क्योंकि इस संघ के अंदर आपको अपनी बात कहने का पूरा का पूरा मौका मिलता है। आप अपना प्रपोजल लेके आइए, अपनी बात कहिए, उस बात को जोरदार शब्दों में कहिए, और उस बात को अगर इक्यावन परसेंट लोग हामी भर देते हैं तो वो बात संघ की हो जाती है, नियम हो जाता है। इसलिए दूसरा संघ किस लिए भाई? जब सारी बात आपकी संघ मान रहा है और पूछ रहा है, गलत बात है तो नहीं मानेगा, सही है तो मानता है, तो जो दूसरा संघ बनाता है वो गद्दार होता है। इसलिए कभी ज़िंदगी में दूसरा संघ नहीं बनने दिया बुद्ध ने। एक बार एक बार भिक्खु संघ को तोड़ के देवदत्त ले गया था, तो बुद्ध ने अपने दो सिपाही भेजे वहाँ पर, महा महामोगलैन और सारिपुत्र, और जाके कहा कि उनको समझा के लाओ। 500 नए नए लड़के आए थे, नए नए भिक्खु बनने आए थे, उनको समझ नहीं थी कि संघ क्या होता है, क्या क्या नहीं होता। और संघ के लिए तो भगवान बुद्ध ने पूरी जान लगा दी, मार को भी संघ नहीं दिया। इसलिए संघ किसी को दिया नहीं जा सकता, क्योंकि संघ का मालिक संघ ही होता है। संघ का मालिक बुद्ध भी नहीं होते, संघ का मालिक संघ होता है, और संघ का जीवन भर मालिक संघ रहेगा, और संघ कभी नहीं मरता। संघ में हज़ारों लोग आएँगे जाएँगे, हज़ारों मरेंगे, हज़ारों ज़िंदा होंगे। हमसे पहले भी लाखों करोड़ों लोग आए, हमारे बाद भी आएँगे, संघ नहीं जाता कहीं भी। और संघ जिनके पास होता है और जो लोग संघ में रहते हैं उन्हें कोई हरा नहीं सकता।
ऐसा नियम बुद्ध ने बताया था। जब बस्साकार मंत्री आया था पूछने के लिए बुद्ध से कि मैं बार बार हार जाता हूँ, जब मैं इन पे वज्जियों पे आक्रमण करता हूँ, वैशाली पे आक्रमण करता हूँ, और मेरा राजा इतना शक्तिशाली राजा है और फिर भी हार जाता है, मुझे कारण बताओ क्या है? तो बुद्ध ने मुँह फेर के कारण बताया कि वो लोग हर हफ़्ते बैठते हैं, इकट्ठे होते हैं, साथ खाना खाते हैं, साथ मिलते हैं, बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करते हैं, प्यार से रहते हैं। और जो वो एक निर्णय लेते हैं, जब वो सभा करते हैं और उस निर्णय पर चलते हैं, और जब तक वो ऐसा करते रहेंगे तो उन्हें हरा नहीं सकते। वही नियम यहाँ समण संघ का है कि हमको बहुत तेज़ी से लोगों से मिलते रहना है, आपस में बहन भाइयों से मिलते रहना है। जैसे आज हमने पिकनिक किया, नाम हमारा पिकनिक का ज़रूर था, मगर हम पिकनिक नहीं कर रहे। रोटी तो हम अपने घर में भी खा लेते और रोटी तो हम पार्क, अपने पार्क में बैठ के खा लेते, मगर हम अपने बहन भाइयों से मिलने गए और वहाँ हम सौ के आसपास बहन भाइयों से मिले जो आ सके, और उन सबने वहाँ बैठे, वहाँ हम जो बुद्ध का जो शांति स्तूप था उस पर चक्कर लगाया, हमने फ़ोटो खिंचवाए, हमने गाने गाए, हमने एक दूसरे के गीत गाए, एक दूसरे के सुख दुख का सुना, फ़ोन नंबर लिए, फ़ोन नंबर दिए, और हमने वहाँ भाईचारा बढ़ा के सौ फैमिलियों का भाईचारा बढ़ा के आज हम वहाँ से आ गए। ये समण संघ का काम है और ये काम हर व्यक्ति को जो यहाँ 122 लोग सुन रहे हैं उनको करते रहना चाहिए। मोहल्ले में एक आदमी की मीटिंग, दो आदमी की मीटिंग, तीन आदमी की मीटिंग, मिलके खाना, मिलके चाय पीना, मिलके दूध पीना, बांट के खाना, बांट के रहना, सुख दुख में आना, वैसे चले जाना, वैसी बातचीत करना। और अब तो नियम भी पास हो गया हाउस में कि सुबह को हर आदमी घूमने जाएगा तो अपने आस पड़ोस के जो अपने समण भाई हैं उनसे हेलो हाय करता हुआ जाएगा, उनको लेता हुआ जाएगा। रोज सुबह सुबह उठ के उनके साथ में भ्रमण करना है। ये चंकबन वाक जो भगवान बुद्ध करते थे इसको फेरी बोलते हैं, ये फेरी लगाते रहना है, ये काम करना है। और संघ कभी किसी को अपने अंदर आने जाने से रोकता नहीं, यानी संघ संगठन नहीं है। संगठन में तो क्या होता है, संगठन में एक प्रधान होता है, संगठन में एक जनरल सेक्रेटरी होता है, संगठन में कुछ पदाधिकारी होते हैं, उनकी मर्ज़ी है वो किसी को मेंबर बनाए ना बनाए। हर एक संगठन कहता है मेरे संगठन में आने के राइट मेरे पास रिजर्व है, यानी कोई भी व्यक्ति उनके संगठन में नहीं आ सकता, मगर समण संघ में आने के लिए कोई किसी को मना नहीं कर सकता, क्योंकि जो समण है पैदाइशी ये उसका राइट है, और जिनको ज़्यादा काम करना है वो यहाँ एक्टिव मेंबर बन सकते हैं, उनको स्पोक बोला जाता है। स्पोक का मतलब है प्रवक्ता। किसके प्रवक्ता? बुद्ध की बातों के प्रवक्ता, ज्योतिबा फूले की बातों के प्रवक्ता, जो वक्तव्य बाबा साहब ने दिए उसके वक्ता, जो वक्तव्य पेरियार साहब ने दिए उसके वक्ता, जो वक्तव्य कबीर साहब ने दिए उसके वक्ता, यानी महापुरुषों ने जो वक्तव्य दिए हैं उनके वक्ता को अंग्रेज़ी में स्पोक्स के बोलते हैं। तो हम यहाँ एक दूसरे को स्पोक कहते हैं जो ज़्यादा काम करते हैं। तो आपने अगर ज़्यादा काम करना है और आपने बहुत तेज़ी से इकट्ठा होना है, और आप जानते हैं कि संविधान में अधिकार तभी बसते हैं जब इकट्ठे हो जाते हैं, तो इस बात को समझाने के लिए ज़्यादा दूर नहीं जाना। हमारे सारे अधिकार एक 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 करके जा रहे हैं, मगर हम इकट्ठे नहीं होते, इसलिए अधिकार हमारे बसते नहीं है। मगर एक दिन हम इकट्ठे हो गए, हमारा एक अधिकार चला गया कि आज से एस सी एक्ट एक्टिविटीज का जो स्पेशल एक्ट है वो खत्म किया जाता है।
तो सारे के सारे हमारे जितने लोग थे वो सड़कों पे आ गए दो अप्रैल अट्ठारह को। तो हम इकट्ठे होके आ गए तो संविधान ने करे तो इकट्ठे होके आ गए तो अब मुझे इनका अधिकार वापस करना पड़ेगा तो वो अधिकार वापस आ गया। तो संविधान उसकी बात मानता है जो इकट्ठे होके आते हैं। तो इकट्ठे होके आ गए, संविधान ने बात मान ली। छह घंटे के लिए इकट्ठे हुए तो एक बात मान ली, अगर हम परमानेंट इकट्ठे हो जाते हैं तो जितनी बात बाबा साहब भी नहीं जुड़वा पाए उस समय, आर्थिक अधिकार और सामाजिक अधिकार में बराबरी, यानी जात का सिस्टम खत्म, सारे बराबर, और सबको बराबर पैसा मिलेगा, चाहे कोई छोटी नौकरी करे, चाहे कोई बड़ी करे, चाहे कोई खेत में है, चाहे कोई मजदूर है, सबका ध्यान सरकार रखेगी। सरकार को पेंशन देनी पड़ेगी, सरकार को भत्ता देना पड़ेगा, बेरोजगारी का, रोज़गार का भत्ता देना पड़ेगा। वो काम भी आर्थिक वाला भी इसमें हो सकता है अगर इकट्ठे हो जाएँ। और सारी एट्रोसिटीज तो उसी दिन रुक जाएँगी जब आप इकट्ठे हो जाओगे। जैसे जैसे इकट्ठे हो गए वैसे वैसे आपके अत्याचार खत्म हो जाएँगे। अभी इकट्ठे हो गए तो अभी सारे अत्याचार इकट्ठे हो जाएँगे अभी। तो लोग कहते हैं ऐसे कैसे हो जाएगा? अरे भैया, वो जो सरदार हैं वो सब इकट्ठे हैं, कोई अत्याचार नहीं होता उन पर, वो खुद करते हैं। जो जाट हैं वो पहले बिखरे हुए थे, उन पर अत्याचार होता था, जब वो इकट्ठे हो गए उन पर कोई अत्याचार नहीं होता, उनकी सरकार होना हो उनकी बात चलती है। जो मुस्लिम है उन पर कोई अत्याचार नहीं होता, बेशक वो गरीब हैं, बेशक उनके पास रोज़गार नहीं है, बेशक वो क्या बोलते हैं सबसे ज़्यादा पिछड़े हैं, उनके पास कोई मकान नहीं है, उनकी गलियाँ खराब हैं, और बेशक वो शेड्यूल cast से भी गए गुजरे हैं, और फिर भी अत्याचार नहीं होता उन पर क्योंकि वो इकट्ठे हैं। तो भाई पढ़े लिखे हो, जानकार हो, नौकरी हो, पैसा हो, तो भी अत्याचार होगा। बड़े बड़े अफसरों पर भी अत्याचार होता है जो हमारे अपने लोग हैं, क्योंकि इकट्ठे नहीं हैं। और मुसलमान बड़े बड़े अफसर नहीं हैं, फिर भी अत्याचार नहीं होता उनके ऊपर, क्योंकि संघे शक्ति, संघ में शक्ति होती है, इकट्ठे होने में शक्ति होती है। अगर आप कहीं चौराहे पर चार व्यक्ति इकट्ठे हो जाएँ तो चार व्यक्ति जा रहे होंगे तो अत्याचार नहीं कर सकते, उन्हें पता है चार चार बराबर के मार देंगे। और अगर अगर वो आठ होंगे तो आप पे अत्याचार होगा, और वो अगर कोई व्यक्ति अकेला जा रहा होगा तो आप उस पर अत्याचार करोगे, क्योंकि चार को देखकर तो वैसे डर जाएगा वो। इसलिए इकट्ठा होना हमारे लिए हमेशा फ़ायदे का है। और अब तो ज़िंदा रहने की समस्या है, क्योंकि रोज़गार सारे चले गए हैं, हमारे पास आखिरी मौका है। अगर संविधान चला गया तो इकट्ठे होने का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि संविधान ही सुनता है इस बात को कि इकट्ठे होके आ रहे हैं तो हम बात सुन लें। तो जल्दी से इकट्ठा होना है ताकि जल्दी से अत्याचार खत्म हो जाए, जल्दी से नौकरी मिल जाए, जल्दी से जो चीज़ें जा रही हैं वो रुक जाएँ, और जो जा चुकी हैं वो वापस आ जाए, वापस आ सकती हैं। तो लोग कहते हैं जी वापस कैसे आ सकती हैं? अरे भाई संविधान ही तो है, उसमें लिखा हुआ है इक्यावन परसेंट जब लोग हो जाएँगे, जो चाहे वो लिख लो, उसमें से तीस लाख करोड़ का बजट है, आप इकट्ठे होके आ जाओ, आपका पैसा आपको मिल जाएगा, फिर जैसे चाहो वैसे खर्च करना, जहाँ चाहो वैसे खर्च करना, पर आओ तो इकट्ठे होके। संविधान कहता है इकट्ठा होना पड़ेगा। इसलिए जो लोग कहते हैं संविधान बचाना है, अभी 26 तारीख को लाखों कार्यक्रम लगे, संविधान बचाना है, लोगों ने करोड़ों रुपया बहा दिया बड़े बड़े कार्यक्रम करने पे, और भाषण देने वाले भाषण देकर चले गए। उनका भाषण देने का काम खत्म हो गया, जो कीड़ा उनके अंदर भाषण का होता है, उन्होंने खूब भाषण पेला वहाँ पे और अपनी आग बुझाई, अपने फ़ोटो खिंचवाए और चले गए। क्या संविधान बच गया? ये करोड़ों रुपया खर्च करने से और हज़ारों कार्यक्रम लगाने से संविधान बचा? संविधान बचता है इकट्ठा होने से, क्योंकि संविधान ये कहता है, अगर मुझे बदलना है या मुझमें कुछ लिखना है तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी से आइए, और एब्सोल्यूट मेजोरिटी पब्लिक में होती है, वी द पीपल में होती है, हम भारत के लोग में होती है, एमपी एमएलए में नहीं होती है। अगर एमपी एमएलए में बहुमत होता तो अगर हम दो अप्रैल अट्ठारह को सड़क पर आए थे तो हमारी बात नहीं मानी जाती। हमारे साथ ना एमपी था, ना एमएलए था, ना मिनिस्टर था, सारे लोगों ने ही इसको बदला। सारे लोगों की प्रेजेंस में ही पार्लियामेंट ने इस सब, इस एक्ट को हमारे को फाड़ा और इसको निकाला। मगर चूँकि हम इकट्ठे होके आ गए, इसलिए जुड़ गया। तो इकट्ठे होने में शक्ति है, संगे शक्ति है। इस काम को हमें मिलके करना है। दस बीस लोग इस काम को नहीं कर सकते, सौ पचास लोग इस लोग इस काम को नहीं कर सकते, हज़ार तो हज़ार लोग भी इस काम को नहीं कर सकते। हर व्यक्ति को इस काम को करना पड़ेगा, जुड़ना पड़ेगा और जोड़ना पड़ेगा और इसमें लगना पड़ेगा। जो जहाँ है वहीं जोड़ना शुरू करे। जोड़ने के लिए कोई सभा करने के लिए सौ आदमी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक व्यक्ति एक व्यक्ति को जोड़े, एक व्यक्ति एक व्यक्ति को जोड़े, अपनी पत्नी को जोड़े, अपने पति को जोड़े, अपने चाचा को जोड़े, अपने भाई को जोड़े, अपने भतीजे को जोड़े, रिश्तेदारों को जोड़ना शुरू कर दो, दोस्तों को शुरू कर दो, सब एक दूसरे के रिश्तेदार हैं। ये तो समाज पूरा रिश्तेदारों से भरा पड़ा है। आप जोड़ोगे तो आपको पता चलेगा, हम तो जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं। अभी सात महीने पहले ही शुरू किया था जुड़ने जोड़ने का कार्यक्रम, इतनी तेज़ी से फैल गया है कि अब लगातार लगातार मीटिंग होने लगी है, सब तेज़ी से जुड़ते जा रहे हैं। छब्बीस दिसंबर को डॉक्टर जुड़ेंगे पाँच सौ करीब, लखनऊ में जुड़ेंगे, दो सौ तीन सौ तो उनके अभी तक हो भी गए हैं। और भी लोग उनके साथ जाएँगे, आपने वहाँ मीटिंग करनी है तो वहाँ जाइए। अपना खाना और अपना पानी, अपना पैसा सब वहाँ देना पड़ेगा आपने, क्योंकि वहाँ खाना लेके आ नहीं सकते तो होटल में जो खाना आ रहा है उसका पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ सेल्फ सर्विस है, यहाँ कोई किसी की भीख नहीं लेता और ना ही कोई किसी को भीख देता है। ये समण संघ है, यहाँ हर आदमी अपना खर्चा खुद उठाता है और खुद ही उठाएगा, क्योंकि स्वाभिमान जो आंदोलन होते हैं, जो स्वाभिमान संघ होता है वही होता है। जो आपको रोटी खिलाएगा उसके आगे आपकी आँखें झुक जाएँगी, फिर आप बात नहीं कर सकते। इसलिए समण संघ में सब अपना खाना खाते हैं, सब अपना किराया खर्च करते हैं, सब अपने पैसे आते हैं, कोई किसी का नहीं करता, कोई किस, किसी के ऊपर बोझ नहीं है, सब अपना बोझा खुद उठा रहे हैं। इसलिए ये तेज़ी से बढ़ रहा है और तेज़ी से आगे चल रहा है। इसमें दलाल पैदा नहीं हो सकता, क्योंकि इसके अंदर सबकी सुनी जाती है, सबकी बात आती है। दलाल आएगा, आपको पैसा देगा, अपनी तरफ़ करवाएगा, उसका पैसा हमें चाहिए ही नहीं, हमें किसी का पैसा नहीं चाहिए। हम खुद ही लोग ऐसे हैं, साधारण कर लेंगे, क्योंकि वी द पीपल में बाबा साहब ने साफ़ कहा है, ये जो संविधान है ये वी द पीपल चलता है, और वी द पीपल यानी संगठित होने के लिए किसी नेता की आवश्यकता नहीं है। जैसे दो अप्रैल को हम सड़क पे आए, अपना काम कर लिया, क्योंकि नेताओं की हमने बहुत खुशामद की है। हम अभी भी तैयार हैं कि भाई इकट्ठे होकर आ जाओ, मगर वो आते नहीं, पैसा लेते हैं चले जाते हैं, पैसा लेते हैं चले जाते हैं। तो वी द पीपल समण संघ कहता है इनको पैसे मत दो भाई। बाबा साहब ने ये कहा था कि पहले इकट्ठे होके आओ, पहले संगठित हो जाओ, फिर फिर आपको बीसवां हिस्सा मिलेगा। तो पहले इकट्ठे होके आएँगे तब पैसा देंगे इनको, इसलिए इनसे कहो कि इकट्ठे होके आओ सारे के सारे, ये जो उनतीस लाख संगठन है इनको सबको इकट्ठा करो तब पैसा देंगे। पैसा देने के लिए मना ही नहीं है, मगर तब तक देंगे भी नहीं जब तक आप इकट्ठे नहीं होगे, क्योंकि बिना इकट्ठे हुए कुछ हमारा फायदा होगा नहीं। इसलिए जो लोग इसमें तेजी से इकट्ठा होना चाहते हैं या करना चाहते हैं या और समझना चाहते हैं, वो लोग चैट बॉक्स में अपना नंबर छोड़ दें या मेरे बोलने के बाद में अपना नाम, अपना फोन नंबर बता दें। बाकी आपके साथी हैं, आपके भाई हैं, वो सब आपका नंबर करके आपसे बात कर लेंगे। जितनी तेजी से हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीतेंगे। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं। जिद्द जुड़ने की है, जिद्द जीतने की है, जिद्द अपनी जान बचाने के लिए, अपने बच्चों की जान बचाने की है। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और अगर हम नहीं जुड़ेंगे तो मारे जाएँगे, क्योंकि बाबा साहब ने हमको जोड़ा था, हम बचने शुरू हो गए, हम फिर टूटने लगे। इसलिए हमें हर हालत में जुड़ना है। जुड़ेंगे, जीतेंगे, जिद्द है जुड़ने की। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु।